नमस्कार दोस्तों, I S पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। ये Current Affairs Revision सीरीज का दूसरा पार्ट है। यहाँ पे हम five MCQ with question answer discuss करेंगे फॉर UPSC Prelims 2020। तो चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क जो कि हाल ही में न्यूज में था, तो यहाँ पे पूछा गया है नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क कौन सा स्टेट पर स्थित है। इसका सही आंसर होगा ओडिशा। तो अभी हम देख लेते हैं नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क क्यों न्यूज में था। तो देखिए घड़ियाल जो कि critically endangered species of crocodile है, इसका कैप्टिव ब्रीडिंग करवाया गया है नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क पर। इसके बाद घड़ियाल को महानदी के सातकोसिया घाट पर छोड़ दिया गया है, जो कि घड़ियाल का नेचुरल इनहेबिटेट है। ठीक है, तो इंडिया में क्रोकोडाइल का तीन प्रजाति पाया जाता है, एक है घड़ियाल, दूसरा है यहाँ पे सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल और तीसरा है यहाँ पे मगर। तो अब हम देख लेते हैं इंडिया में क्रोकोडाइल से रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट के बारे में। ठीक है, तो पहला जो प्रोजेक्ट इंडिया में किया गया था क्रोकोडाइल से रिलेटेड वो है बावला प्रोजेक्ट। तो बावला प्रोजेक्ट किया गया था फॉर सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। तो इसमें जो कैप्टिव ब्रीडिंग है, कैप्टिव ब्रीडिंग करवाया गया था यहाँ पे भितरकनिका सेंचुरी पर। इसके बाद है मगर प्रोजेक्ट। तो मगर प्रोजेक्ट किया गया था यहाँ पे मगर क्रोकोडाइल के लिए। तो इसमें जो कैप्टिव ब्रीडिंग है ये किया गया था रामातीर्थ सेंटर जो कि तमिलनाडु पे स्थित है। तो इसके बाद इसको छोड़ दिया गया था सिमलीपाल पर। और नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट है ये है घड़ियाल प्रोजेक्ट। घड़ियाल प्रोजेक्ट में कैप्टिव ब्रीडिंग करवाया गया था नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क पर। इसके बाद इसको छोड़ दिया गया है महानदी रिवर पर। ठीक है, तो दूसरा क्वेश्चन क्या है हम देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है इंडिया का एकमात्र डॉल्फिन सेंचुरी निम्नलिखित कौन सा स्टेट पर है। तो इसका सही आंसर होगा बिहार। ठीक है, तो देखिए ये जो डॉल्फिन सेंचुरी है इसका नाम है विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी, जो कि बिहार स्टेट के अंदर भागलपुर डिस्ट्रिक्ट पर स्थित है। तो ministry of environment and forest की तरफ से गंगेस रिवर डॉल्फिन को नेशनल एक्वाटिक एनिमल का दर्जा दिया गया है, ताकि लोगों के अंदर कंजर्वेशन का एक भावना पैदा हो सके इसलिए। तो जो गंगेस रिवर डॉल्फिन को schedule one of the wild life protection act के अंदर रखा गया है और इसको एंडेंजर स्पीसीज भी डिक्लेयर किया गया है। ठीक है, तो अभी हम देख लेते हैं क्यों ये न्यूज में आया था। तो देखिए जो Vikramshila biodiversity research and education centre है, तो इसके द्वारा एक सर्वे कंडक्ट किया गया था, जहाँ पे ये देखने को मिला है विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी पर डॉल्फिन का जो संख्या है ये अभी कम हो रहा है। ठीक है, तो इसके पीछे मेन रीजन क्या है? इसके पीछे मेन रीजन है नेशनल वाटरवेज वन के ऊपर movement of big cargo vessel and dredging activity. तो जब कार्गो जब ज़्यादा से ज़्यादा जब रिवर के ऊपर से जाएगा तब वहाँ पे क्या होगा, तो ड्रेजिंग ज़्यादा से ज़्यादा करना पड़ेगा। और ड्रेजिंग एक्टिविटी से क्या होता है, जो रिवर है वो पॉल्यूटेड होता है और रिवर पॉल्यूशन से जो डॉल्फिन है इसका मौत हो जाता है। ठीक है, तो अभी हम देख लेते हैं नेशनल वाटरवेज के बारे में। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम के बारे में। तो यहाँ पे पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है राज्य के अंदर चल रहे एग्रेरियन अनरेस्ट के प्रतिक्रिया स्वरूप ये जो योजना है ये लॉन्च किया गया था, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे जो स्टेटमेंट है यहाँ पे बोला गया है इस योजना के तहत तीन इंस्टॉलमेंट में छः हज़ार रुपया दिया जाएगा। और तीसरा जो स्टेटमेंट यहाँ पर है, यहाँ पे बोला गया है और जो कैश ट्रांसफ़र है ये फार्मर के पास कितना एकड़ लैंड है इसके साथ लिंक्ड नहीं है। और जो चौथा वाला स्टेटमेंट है यहाँ पे है जो किसान के पास लैंड नहीं है वो भी एलिजिबल है इस स्कीम के लिए, ठीक है। तो पहला जो तीन स्टेटमेंट है ये यहाँ पे सही है और चौथा वाला स्टेटमेंट यहाँ पे सही नहीं है, ठीक है। अब क्यों सही नहीं है तो आप देखिए यहाँ पे, तो पहला वाला स्टेटमेंट यहाँ पे हम देख रहे हैं इसको लॉन्च किया गया था एग्रेरियन अनरेस्ट जो मूवमेंट है इसके प्रतिक्रिया स्वरूप, और तीन इंस्टॉलमेंट, तीन इंस्टॉलमेंट में यहाँ पे छः हज़ार रुपया दिया जाएगा, ठीक है। तो कितना एकड़ जो लैंड है उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। और चौथा वाला देखिए यहाँ पे landless tenant have been left from the scheme, तो लैंडलेस टेनेंट के लिए ये वाला स्कीम एलिजिबल नहीं है, ठीक है। और जो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे, which of the following is the main objective of the Central Educational Institution Ordinance 2019। तो 2019 में एक ऑर्डिनेंस जारी किया गया था सेंट्रल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ऑर्डिनेंस। तो ये बेसिकली जारी किया गया था रिजर्वेशन इन टीचर्स कैडर, इसलिए तो यहाँ पे पूछा गया है इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव था reservation in appointment at all level of teacher cadre, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो टीचर कैडर जो है, टीचर कैडर के अंदर रिजर्वेशन के लिए ये ऑर्डिनेंस जारी किया गया था। तो यहाँ पे तो कुछ बैकग्राउंड हम डिस्कस कर लेते हैं पहले। देखिए दो हज़ार सत्रह में इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा एक ऑर्डर इशू किया गया था, ठीक है। तो इस ऑर्डर में कहा गया था जितने भी वैकेंसीज निकाला जाएगा वो डिपार्टमेंट वाइज निकाला जाएगा, टोटल नहीं निकाला जाएगा। मतलब आप समझिए एक डिपार्टमेंट है यहाँ पे इकोनॉमिक्स और एक डिपार्टमेंट यहाँ पे हिस्ट्री है और एक डिपार्टमेंट यहाँ पे शायद जियोग्राफी है। तो यहाँ पे वैकेंसी है दो, यहाँ पे सपोज वैकेंसी है फाइव, यहाँ पे सपोज वैकेंसी है तीन। तो मतलब जब देखिए डिपार्टमेंट वाइज निकाला जाएगा तब यहाँ पे दो वैकेंसी है। यहाँ पे कैसे जनरल कैटेगरीज का कितना सीट होगा या फिर जो रिजर्वेशन जो कैटेगरी है, रिजर्वेशन कैटेगरी कैटेगरी के लिए कितना सीट रहेगा, तो यहाँ पे कम हो रहा है। तो हम देखते हैं ओबीसी के लिए रहता है 22.5 परसेंट, एस के लिए रहता है 17 परसेंट। तो यहाँ पे एक सीट रह रहा है ना रिजर्वेशन के लिए, तो कम पड़ रहा है यहाँ पे। जब टोटल सीट यहाँ पे कितना हो रहा है, टोटल सीट आप देखिए, टोटल सीट यहाँ पे हो रहा है दस, तो दस के अंदर तो हो जाएगा। दस के अंदर अब समझिए यहाँ पे पाँच जनरल हो गया और यहाँ पे पाँच रिजर्वेशन कोटा आ गया, तो यहाँ पे ज़्यादा हो रहा हो रहा है ना रिजर्वेशन के लिए। तो इसलिए जो यहाँ पे एक प्रोटेस्ट चल रहा था जो रिजर्वेशन जो रिजर्वेटेड जो कैटेगरी है उनके द्वारा, तो अब देखिए तो इसको चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट पर। फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी रिजेक्ट कर दिया, जो हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है इसको सही माना। फिर जो एचआरडी मिनिस्ट्री है उसने रिव्यू पिटिशन डाला सुप्रीम कोर्ट पर। इसके बाद मैसिव प्रोटेस्ट होता है जो रिजर्व कैटेगरी है, रिजर्व कैटेगरी के जो स्टूडेंट है और जो टीचर है उनके द्वारा। फिर यूनियन गवर्नमेंट ने एक ऑर्डिनेंस पास किया जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है इसको ओवरटर्न करने के लिए, ठीक है। इस ऑर्डर पे, इस ऑर्डिनेंस पे ये कहा गया था जो यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट जो प्रोसेस है ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट प्रोसेस होगा, ठीक है। मतलब कि through invitation, through inviting application, तो तो ये होगा मोड ऑफ मैकेनिज्म, ठीक है। और यहाँ पे कोई पब्लिक एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट नहीं होगा। और, और एक क्वेश्चन यहाँ पे अराइज होता है, क्या यहाँ पे सब सेंट्रल इंस्टीट्यूशन एलिजिबल है? बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पे जो इंस्टीट्यूशन यहाँ पे नहीं एलिजिबल होगा वो होगा यहाँ पे जो एक्सीलेंस है, मतलब कि नेशनल एंड स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, वो यहाँ पे इस बिल के अंदर नहीं आएगा। और जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है वो भी इस बिल के अंदर नहीं आएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पे किया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है United Nations World Food Programme इसके बारे में। तो यहाँ पे पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट है, सही नहीं है, ठीक है। तो पहला जो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है, it is the leading humanitarian organisation deliver food assistance in emergencies, ठीक है। और दूसरा जो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है, it has been primarily working towards achieving sustainable development goal thirteen, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला जो स्टेटमेंट है यहाँ पे सही है, दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? आप देख लीजिए, देख लीजिए जो सस्टेनेबल गोल जो टू है ये है जीरो हंगर इंडेक्स इसके लिए, और जो थर्टीन जो है ये क्लाइमेट एक्शन के लिए। तो यहाँ पे क्या बोला गया था, यहाँ पे बोला गया था it has been primarily working towards achieving sustainable development goal thirteen, तो ये बिल्कुल सही नहीं है, इनकरेक्ट है। तो जो सस्टेनेबल गोल जो है इसको आप देख के रखिए, जितने भी जो सेवनटीन सस्टेनेबल जो गोल है तो इस ये इसमें से एक ना एक गोल से यूपीएससी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है Prelims में, ठीक है। तो इसको अच्छे से आप देख के रखिएगा। Thank you.